हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए ब्लॉग में। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करूंगी आप सब लोग अच्छे होंगे। और अभी फ़िलहाल मैं घर से आ गई हूँ कोटा और यहाँ पर मैं हूँ मेरे चाची के घर पे। और ये देखिए दिशानी, दिशानी बहुत मस्ती कर रही है आजकल। तो अभी है ना हम लोग कहीं जा रहे हैं, तो वो सब कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए आप लोग भी बने रहिए ब्लॉग में।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर है ना मैं और मेरी बहन, हम दोनों आए थे बाहर। हम लोगों को कुछ लेना था घर का छोटा मोटा सामान और फिर जाके मेरी बहन को करना था Hair cutting. तो इसी वजह से ना सबसे पहले हम लोग यहाँ पर आ गए हैं क्योंकि यहाँ पर ही ज़्यादा time लगेगा। इसी वजह से सबसे पहले बड़ा बड़ा जो काम है ना वो सब कुछ ख़त्म करें, फिर छोटा मोटा काम करते हुए घर निकलेंगे। तो ये जो वीडियो आप लोगों को देखने को मिल रहा है ना, ये एक महीने पहले की वीडियो है। तब है ना मतलब हम लोगों को कुछ भी नहीं पता था कि पापा का ऑपरेशन करवाना है या पापा की तबीयत ख़राब है, ऐसा कुछ भी नहीं था। इसीलिए आप लोगों को यहाँ पर मैं इतना खुश लग रही हूँ और घूम रही हूँ फिर रही हूँ, क्योंकि तब ऐसा ही था कि थोड़ा बहुत पापा का तबीयत ख़राब है, हम लोग है ना डॉक्टर दिखा के घर चले जाएंगे, ऐसा कुछ था। फिर है ना इसके दो दिन बाद तो पता चला था हम लोगों को कि इतना सब कुछ होना है अभी। तो बस इसी वजह से यहाँ पर है ना उसका तो Hair cutting हो गया था। फिर मैंने सोचा कि मैं भी आ ही गई हूँ तो थोड़ा बहुत कटिंग मैं भी करवा ही लेती। और बहुत दिनों से ना मैंने बालों में कुछ भी नहीं किया है क्योंकि ना time ही नहीं मिल पाता है दिशानी को लेके। और वैसे भी बालों में कुछ करवा भी लूँगी तो फिर मैं हमेशा है ना जुड्डा बनाकर ही रहती हूँ, तो इसी वजह से मैंने भी इतना ध्यान नहीं दिया। और अभी फ़िलहाल तो दिशानी को लेकर इतना बिज़ी हूँ ना कि किसी तरफ भी ध्यान देने का मतलब समय ही नहीं मिलता है। बस थोड़ा बहुत जो भी मेकअप वेकअप करती हूँ ऊपर ऊपर से करके चली जाती हूँ कहीं पे भी। और जैसे कि पार्लर जाना तो होता ही नहीं है, बहुत कम होता है क्योंकि दिशानी को छोड़ के अकेली मैं कैसे जाऊँ, यही सब कुछ। तो आज तो हम दोनों बहन निकल गए थे और दिशानी घर पे थी। तो यहाँ पर है ना समझ में नहीं आ रहा था कि कौन सा कटिंग करवाऊँ, तो वही सब कुछ मैं <laughs> पूछ रही थी कैसा कटिंग करवाना है। और वैसे तो मुझे है ना बाल तो लंबे ही रखने थे और मेरे बाल इतने पतले हो गए हैं, थोड़ा बहुत लंबे ही है, और इसी वजह से ना मैंने कहा कि बस लेंथ बहुत छोटा मत करना और बस कटिंग कर देना। तो यहाँ पर सिंपल कटिंग होगी क्योंकि इतने पतले बालों में ना कोई भी कटिंग अच्छा नहीं लगता है। तो सामने से थोड़ा सा मुझे ऐसे ही लेयर करना था और पीछे से बस यू या फिर वी कर लूँगी, तो वही मैंने बोला था और ज़्यादा कुछ नहीं करवाने वाली हूँ। तो चलिए देखती हूँ, थोड़ा बहुत बाल है ना दो मुखे हो रहे थे मेरे बहुत ज़्यादा, तो वो भी थोड़ा सा सही हो जाएगा इससे, तो इसी वजह से मैंने सोचा कि करवा लेती हूँ। तो ये वीडियो है ना एक महीने पहले का है और शूट करके मेरे फ़ोन में ही था, पर इतना सब कुछ हो गया ना इस बीच तो एडिटिंग करके डालने का समय ही नहीं मिला और मन भी अच्छा नहीं था तो इसी वजह से नहीं डाला था। तो अब मैं इस वीडियो को डालूँगी इसीलिए। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हो सामने से भी मेरी जो कटिंग है ना बालों की वो हो चुकी है और पीछे से भी थोड़ा सा यहाँ पर यू करना है। तो मेरी बहन का है ना बाल बहुत ही अच्छा है तो उसके बालों में कटिंग बहुत अच्छा लग रहा था, पर मेरे बाल इतने पतले हैं ना तो उसमें कोई कटिंग हो नहीं पाएगा इतने अच्छे से। और अभी है ना हम लोग बहुत ज़्यादा लेट भी हो गए थे और घर से कॉल भी आ चुका था और दिशानी रो रही है तो अभी है ना हम लोगों को जल्दी जल्दी घर की तरफ़ निकलना है। पर अभी ना सारा काम अभी पड़ा है, कुछ छोटी मोटी चीज़ें लेना है और फिर जाके घर जाना है तो वो सब कुछ लेना तो अभी बाकी है, यहाँ पर ही ज़्यादा time लग गया था। मतलब सोचा नहीं था इतना time लगेगा, पर लग गया था time थोड़ा सा। तो चलिए अभी है ना एक चक्कर पूरे मोल के लगा लेती हूँ और थोड़ा बहुत देख लेती हूँ, फिर हम लोग जाएँगे घर की तरफ़। और दिशानी को ना मम्मी संभाल ही लेगी, पर मम्मी है ना बार बार कॉल करके परेशान करती है, जल्दी आ घर पे, जल्दी आ। तो चलिए एक बार देख लेती हूँ, कुछ अच्छा सा दिख जाएगा तो ख़रीद लूँगी। और यहाँ पर है ना, मैं हमेशा है ना जब मेरी शादी से पहले मैं यहीं से Shopping ज़्यादातर करती थी और अभी तो मैं नहीं करती हूँ, अभी अलग अलग जगह से अलग अलग तरह के ख़रीद लेती हूँ, कहीं से भी ऑनलाइन Shopping कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पर मेरा आना ही नहीं होता है। मैं कहीं कहीं रहती हूँ तो यहाँ पर बहुत कम आना होता है। तो चलिए अभी देख सकते हो यहाँ पर हम लोग है ना नेल पेंट लेने आए थे। नेल पेंट जो है ना मेरी बहन को लेना था तो वही वो ढूंढ रही थी अच्छा सा कोई कलर। फिर हम लोगों ने ना बहुत सारे नेल पेंट साइड देख सकते हो, साइड कर लिया है तो वो सारे कलर है ना हम दोनों बहनों ने ले लिया था। उसने कुछ लिए थे, मैंने कुछ लिए थे। जो मेरे पास है ना वो उसके पास नहीं है और जो उसके पास है ना वो मेरे पास नहीं है। तो हम दोनों ने ऐसा कर लिया कि जो उसके पास है ना ऐसा सेम मैंने ख़रीद लिया और मेरे पास जो है ना उसने ख़रीद लिया। तो ऐसे करके तो चलिए यहाँ पर लेना वेना हो गया है। अब थोड़ा सा और देख रही हूँ यहाँ पर कलेक्शन कैसा है ड्रेस का। तो आजकल है ना सारे कपड़े ऑनलाइन तो मिल ही जाते हैं और अभी मैंने कपड़े लिए थे कुछ दिनों में तो इसीलिए मैंने फिर नहीं लिए हैं कपड़े वपड़े कुछ यहाँ से। बस घूम फिर के हम लोग अभी नीचे की तरफ़ ही जा रहे हैं ताकि हम लोग घर जाएं जल्दी जल्दी, क्योंकि अभी ज़्यादा time है नहीं। और अभी है ना मुझे बाहर से भी कुछ ख़रीदना है तो चलिए आप लोगों को मिलती हूँ बाहर जाके। और यहाँ पर देख सकते हो हम लोग आ गए हैं बाहर और रात हो गई है। हम लोग दिन में आए थे और यहाँ पर देखिए रात हो गई है। तो चलिए चलते हैं और जाते जाते ना फिर हम लोग है ना यहाँ पर रुक गए थे थोड़ी देर मोमोज़ खाने के लिए, क्योंकि हम लोगों को ना थोड़ा सा कहीं जाना था तो वहाँ पे हम लोगों को time लग रहा था, वो थे नहीं वहाँ पे।
আগে এটা তো খেয়ে নেই, যদি পেটে যাওয়া থাকে তাহলে তুই স্প্রিং রোল আর চিলি পটেটো দুটো থেকে একটা তুমি খাও।
तो इसी वजह से यहाँ पर हम लोग थोड़ी देर बैठ भी कर रहे थे और साथ में हम लोग मोमोज़ खा रहे थे।
আমি চিলি পটেটো তো খাবো না। খাও না। আমার আসতে কোন দোকান? সব জায়গায়।
तो यहाँ पर मोमोज़ ऑर्डर किया, तो वो भी आ चुका था। स्टीम और फ्राई मोमोज़ दोनों ही आ चुके थे और बहुत टेस्टी था यहाँ का मोमोज़, सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो चलिए यहाँ से मोमोज़ वोमोज़ खा के अब जल्दी निकलेंगे। गाड़ी लेके जाने में थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, पर कुछ नहीं कर सकते, ट्रैफिक बहुत है अभी शाम के टाइम पे ना, इस टाइम ट्रैफिक बहुत ज़्यादा रहती है हर जगह पे। तो यहाँ पर है ना प्लेट से है ना गिरा भी दिया मेरी बहन ने, और उसको ना हम लोग है ना, मेरे को तो फ्राई ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, मुझे स्टीम ही ज़्यादा अच्छा लगता है, फ्राई इतना अच्छा नहीं लगता है। फिर भी यहाँ पर ये वाला फ्राई है ना अच्छा लग रहा था, तो यहाँ पर मैं खा रही थी। तो चलिए यहाँ से अब डायरेक्ट हम लोग कुछ एक शॉप पे जाना है और वहाँ से हम लोगों को फिर घर जाना है। तो बहुत ही टेस्टी मोमोज था और यहाँ पर देख सकते हो सारा सब कुछ करके ना मैं आ गई थी घर पे। और घर पे है ना मेरा भाई जो है ना, मतलब चाचा का लड़का, वो बना रहा था पनीर, तो उसको लगा कि थोड़ा सा बिगड़ने वाला है, तो उसने है ना सारा सब कुछ मेरे को दे के वो भाग गया। तो वही मैं इसको ठीक कर रही थी और उसको है ना जब लगता है ना कि अब बिगड़ने वाला है तब वो छोड़ के भाग जाता है। तो अच्छा बना था लास्ट में, मैंने थोड़ा सा मतलब इसमें अपना दे दिया था और फिर उसने तो सब कुछ कर ही रखा था। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।